सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग सभी? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे। स्वागत है आप सबका MP Board Education के यूट्यूब चैनल पर। आज का वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे कुछ दिनों से एमपी बोर्ड ने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करी है, जैसे कि इस बार ब्लूप्रिंट जो बनाई गई है वो चैप्टर वाइज और यूनिट वाइज बनाई गई है और यहाँ पर हमें क्लियरली नहीं बताया गया है कि किस चैप्टर से कितने कितने मार्क्स के कितने कितने क्वेश्चंस आएंगे। सो ऐसे में सभी लोग इस समय क्वेश्चन बैंक का वेट कर रहे हैं। तो क्वेश्चन बैंक के ऊपर हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। उससे पहले कुछ बेसिक डाउट्स जो आपके हैं उन्हें हम क्लियर कर देते हैं। पहली बात, आप लोग ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि इस बार पेपर डिफ़िकल्ट आएगा क्योंकि इस बार ब्लूप्रिंट में अलग ही चेंज किया गया है, तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिए। पिछली बार का जो रिज़ल्ट था उसमें 44% स्टूडेंट्स फेल हो गए थे, 44% स्टूडेंट क्लास ट्वेल्थ में फेल हो गए थे। ऐसे में एमपी बोर्ड के मन में एमपी बोर्ड बिल्कुल इस पे विचार करेगा कि इस बार पेपर इतना डिफ़िकल्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि पिछली बार का जो पेपर था वो भी बहुत इजी था। इसके बावजूद एमपी बोर्ड में बहुत सारे बच्चे फेल हुए थे और एमपी बोर्ड का रिज़ल्ट पिछली बार ख़राब आया था। तो कोई भी स्टेट बोर्ड ये नहीं चाहेगी कि हमारा रिज़ल्ट बेकार आए। सो ऐसे में बिल्कुल भी एमपी बोर्ड ज़्यादा डिफ़िकल्ट पेपर नहीं बनाएगा। ये बात आप लोग सभी क्लियरली समझ लीजिए। पेपर डिफ़िकल्ट नहीं आएगा, जो लेवल होता है पेपर का वही पेपर हमेशा एमपी बोर्ड बनाता है और वही उसको मेंटेन करेगा। ठीक है, पहली बात आप लोग ये सब समझ लीजिए। ओके, अगर पेपर डिफ़िकल्ट आता है तो एमपी बोर्ड का रिजल्ट इससे भी ख़राब जाने वाला है। ओके, सो ऐसे में आप लोग अब समझ गए होंगे कि एमपी बोर्ड पेपर डिफ़िकल्ट तो नहीं बनाएगा। इसका सबूत आपको मिल जाएगा त्रैमासिक परीक्षा में, अर्धवार्षिक परीक्षा में जो गवर्नमेंट खुद कंडक्ट करती है। इसके अलावा क्वेश्चन बैंक के ऊपर आ जाते हैं हम लोग। क्वेश्चन बैंक पिछले साल की अगर हम लोग बात करें तो अगस्त में आ गई थी। अच्छा, पहले हम लोग ये समझ लेते हैं कि ये क्वेश्चन बैंक का हम इतना वेट क्यों कर रहे हैं। क्वेश्चन बैंक से हमें ये चीज़ क्लियर हो जाती है कि किस तरीके से इस बार पैटर्न दिया जाएगा। ठीक है, पैटर्न की बात कर रहे हैं, ब्लूप्रिंट की बात नहीं कर रहे हैं। पैटर्न यहाँ से हमें समझ में आएगा। दूसरी चीज़ ये भी हमें समझ में आ जाएगी जो अभी न्यूज़ निकल के आ रही है कि इस बार फिल इन the blanks ज़्यादा आएंगे। ठीक है, फिल इन the blanks आएंगे, एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चंस नहीं आएंगे, तो वहाँ से ये चीज़ भी क्लेरिफाई हो जाएगी। तो ये दो तीन चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम क्वेश्चन बैंक का वेट कर रहे हैं। क्वेश्चन बैंक में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन अगर हम लोग बात करें objectives की, ठीक है, ऑब्जेक्टिव के पॉइंट ऑफ व्यू से भैया क्वेश्चन बैंक बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ओके, सो इसीलिए हम क्वेश्चन बैंक का वेट कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि क्वेश्चन बैंक कब आ सकती है। ओके, देखिए पिछली बार अगस्त में आ गई थी, उससे पिछले साल दिसंबर में आई थी। तो आप लोग समझ गए होंगे कि यार हो सकता है अगस्त और दिसंबर के बीच में कभी भी आ जाए, लेकिन हम उम्मीद करेंगे यार गवर्नमेंट से कि अगस्त में किसी भी हाल में एमपी बोर्ड रिलीज़ कर दे क्वेश्चन बैंक, ताकि बच्चों को आइडिया हो जाए किस तरीके से आगे उनको पढ़ाई करनी।
इसके अलावा बात करते हैं थोड़ी सी कि जो हमने कोर्स बना रखा है आपके लिए केमिस्ट्री और फिजिक्स का इंग्लिश मीडियम में, वो कोर्स से आप लोग पढ़ सकते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं 2024 के लिए। तो बिल्कुल आंख बंद करके आप लोग उस कोर्स को कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? क्योंकि एमपी बोर्ड के बेसिक से बेसिक चीज़ें, एडवांस से एडवांस चीज़ें जो एमपी बोर्ड ने पिछले 15 सालों में पूछी गई है, वो सब कुछ उस कोर्स में करवाई गई है। सो आप लोग समझ गए होंगे कि वो कोर्स कितना इंपॉर्टेंट है। वहाँ पे सब कुछ एमपी बोर्ड के बेसिस पर ही कराया गया है। ओके, सो उस कोर्स को करना आपके लिए मैंडेटरी है। ओके, सो वो कोर्स आपको मिल जाएगा यूट्यूब के ऊपर भी, और हम लोग बहुत जल्द हमारे ऐप के ऊपर भी उस कोर्स को लाने वाले हैं, और भी बहुत सारे कोर्सेज हमारे ऐप के ऊपर भी आएंगे, साथ में यूट्यूब पर भी आएंगे। ओके, सो काफ़ी सारे जो डाउट्स थे आपके वो क्लियर हो गए होंगे। इसके अलावा आगे भी वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।